यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने दिया इस्तीफा और अगले मुख्यमंत्री बने हैं rajnath singh. इस तरह की खबर सोशल मीडिया पे चल रही है, लेकिन क्या सच्चाई है इसमें, इसी पर हम बात करेंगे। और यूपी चुनाव की जो तैयारी चल रही है यूपी में भाजपा की तरफ से, और यूपी में क्या चल रहा है, इन तमाम मुद्दों पर हम बात करेंगे। मैं हूं दानिश और आप देख रहे हैं The Navjivan. सबसे पहले जो सोशल मीडिया पर धड़ल्ले से ये न्यूज़ चल रही है, कई चैनलों ने ये न्यूज़ चलाई है कि योगी आदित्यनाथ ने इस्तीफा दे दिया, अगले मुख्यमंत्री rajnath singh बने, क्योंकि rajnath singh पहले भी यूपी के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। लेकिन सच्चाई में यह है कि सारी खबरें फर्जी हैं और कई खबरों में तो ये भी कई चैनल्स ये दिखा रहे हैं कि इस्तीफा दे सकते हैं, भाजपा नाराज है, पार्टी से निकाल दिया जाएगा। ये खबर भी पूरी तरह से फर्जी है। जबकि सच्चाई क्या है, आप देखिए, यूपी में ये कहा गया है कि Bjp योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व पर ही चुनाव लड़ेगी आने वाला 2022 का यूपी का, और उनका मुद्दा जो रहेगा वो हिंदू तत्व का ही मुद्दा रहेगा, जो हमेशा से उनकी हिंदू मुस्लिम की पॉलिसी होती है, उसी मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे। लेकिन बात करते हैं फेक न्यूज़ की, क्योंकि जिस तरह से फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है इस पर बात करनी भी ज़रूरी है। क्यों करनी ज़रूरी है? भले ही मैं खुद अपोज करता हूं modi सरकार को या भाजपा की गलत नीतियों को, लेकिन दो तरह के भक्त हैं, एक अंधभक्त हैं जो भाजपा का समर्थन करते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं अंधभक्त जो कि भाजपा के विरोध जाने के लिए कुछ भी खबर चलाते हैं और लोग उसको देखते भी हैं। अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम मैं इसलिए नहीं कह रहा कि फेक खबर चला रहे हैं, व्यूज उनके आ रहे हैं, इसलिए मैं कह रहा हूं क्योंकि जो इस तरह से आपको पता है यूट्यूब सोशल मीडिया को कंट्रोल कर लिया है modi सरकार ने, और बार बार एक बात कह रही है modi सरकार कि फेक न्यूज़ चलती है, इसलिए हम फेक न्यूज़ को दबाने के लिए इस तरह से कंट्रोल करना चाहते हैं सोशल मीडिया को। जिस तरह से फेसबुक और ट्विटर विवाद चल रहा है, उसमें सारी ट्रांसपेरेंसी खत्म हो गई है, किसी की भी जो प्राइवेसी थी वो सारी खत्म कर दी गई है। उसके जिम्मेदार कौन है? उसके जिम्मेदार यही चैनल्स हैं जो इस तरह की खबरें चलाते हैं, जिसको आधार बनाती है भारतीय जनता पार्टी, और कोर्ट में या कहीं पर भी एविडेंस के तौर पे दिखाती है कि देखिए कितनी फेक न्यूज़ चल रही है, अगर हमने लगाम नहीं लगाई तो ये फेक न्यूज़ की फैक्ट्री बंद नहीं होगी। तो यही वो समस्या है। जब इस तरह के चैनल्स चलते रहेंगे तो जो हम जैसे लोग पत्रकार हैं या और भी चैनल्स हैं, बड़े चैनल्स हैं जो सच दिखाते हैं और सही खबर दिखाते हैं सही तरीके से, ना कि ये कि सिर्फ modi की ही बुराई करनी है या कुछ भी हो गया। अगर modi सरकार के कोई काम अच्छे होते हैं वो चैनल्स वो भी दिखाते हैं और इस तरह की खबरें नहीं बनाते, इस्तीफा दिया, जो एक्चुअल फैक्ट्स है वो रखे जाते हैं। लेकिन हो क्या रहा है कि इन चैनल्स की वजह से दूसरे चैनल्स के साथ समस्या खड़ी हो रही है और modi सरकार ने सारा कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। या ये भी मैं कह सकता हूँ कि इनकी रीच बढ़ाई जाती है और इस तरह की फेक खबरें जानबूझ के चलाई जाती हैं ताकि भाजपा सरकार को फायदा हो और कोर्ट में इन पे एक्शन भी नहीं लिया जाता ताकि वो कोर्ट में प्रूव कर सके देखिए फेक न्यूज़ हम चल रही है हमारे खिलाफ, लेकिन वो फायदा पहुंचा रही है Bjp को। खैर, ये तो बात हो गई फेक न्यूज़ की। इस पर आप क्या सोचते हैं? आप, मैं भी यही कहूँगा कि इन इस तरह की खबरों का समर्थन ना करें और कंप्लेंट करें, इनकी रिपोर्ट्स करा करें, ताकि जो जो पत्रकार सही खबर दिखा रहे हैं वो उनके चैनल्स बच सकें, क्योंकि जो फिर वही बात रहेगी कि भाजपा को इससे फायदा हो रहा है। अब बात करते हैं यूपी में चल क्या रहा है। यूपी के प्रभारी राधा मोहन आज गवर्नर आनंदीबेन पटेल से मिले, यूपी के गवर्नर से मिले। उन्होंने एक बंद लिफाफा उनको दिया। उस बंद लिफाफे में क्या था ये किसी को अभी तक नहीं पता चला है कि क्या योगी के खिलाफ कोई साजिश की जा रही है, क्या उनके खिलाफ कोई कंप्लेंट गई है, क्योंकि रूमर्स ऐसे ही बन रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं था। राधा मोहन ने एक बात क्लियर कर दी कि मंत्रिमंडल का विस्तार जो भी होगा वो खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करेंगे। यानी कि जो मन, मंत्रालय में चेंजिंग होने की बात चल रही थी वो सारी चीजें कही हैं कि जो भी होगा वो खुद स्वयं योगी आदित्यनाथ करेंगे, ना कि भाजपा पार्टी की तरफ से या आला कमान की तरफ से किया जाएगा। एक बात तो ये क्लियर हो गई। अब दूसरी बात, यूपी के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने क्या कहा है उस पर गौर करिए। ये खबर है, वो साफ ये कह रहे हैं कि यूपी को योगी आदित्यनाथ से अच्छा मुख्यमंत्री नहीं मिल सकता। तो यानी कि ये बात क्लियर हो जाती है कि भाजपा उनको हटाने के बिल्कुल भी मूड में नहीं है। इस विषय पर भी हम आगे चर्चा करेंगे कि क्यों मूड में नहीं है योगी को हटाने के लिए। और साफ कर दिया है भाजपा ने कि योगी आदित्यनाथ के नाम पर ही यूपी में चुनाव लड़ा जाएगा और मुद्दा होगा हिंदू तत्व, जो उनका होता है हमेशा हिंदू मुस्लिम Politics, जैसे मैंने शुरू में बताया था। क्यों? क्योंकि भाजपा के पास कोई और चारा नहीं है। ये खबर देखेंगे बीबीसी भी ये कह रही है, क्या modi योगी की जोड़ी पर भारी पड़ गए हैं योगी आदित्यनाथ? क्या योगी आदित्यनाथ का कोई विकल्प नहीं ढूंढ पा रही है भाजपा? ऐसे तमाम जितनी भी खबरें आ रही हैं मीडिया में वो सही है। क्यों भारी पड़ गए हैं ये फैक्ट है कि modi योगी, modi और शाह की जोड़ी पे इस वक्त योगी आदित्यनाथ सबसे ज्यादा भारी पड़ रहे हैं। modi शाह की जोड़ी के साम, सामने योगी आदित्यनाथ काफी ऊंचे पहुंच गए हैं, उसकी वजह है, ऐसा नहीं कि काम बहुत अच्छे करें। दूसरा रीजन है, उन मुद्दों पर हम बात करेंगे। असल में ये शुरू कब से हुआ? ये शुरू तब से हुआ जब गुजरात से अरविंद शर्मा यूपी भेज दिए गए और कैबिनेट में शामिल किए गए। उस तब से ये सारा विवाद शामिल हो गया। विवाद इतना बढ़ गया है कि सीएम का जन्मदिन पर पीएम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या किसी भी बड़े नेता ने उनको बधाई तक नहीं दी, सिवाय rajnath singh के। rajnath singh एकलौते ऐसे नेता, बड़े नेता Bjp के, जिन्होंने योगी आदित्यनाथ के जन्मदिन पर उनको बधाई दी। उसके अलावा ना तो पीएम ने ना गृह मंत्री ने, किसी ने भी उनको बधाई नहीं दी। इतनी नाराजगी चल रही है आपस में, नाराजगी की वजह है। पहले मैं आपको बता दूं, 2017 का जब चुनाव हुआ था उस वक्त असमंजस था कि कौन बनेगा यूपी का सीएम। उस वक्त इंटरनल सोर्स से ये खबर आई थी कि योगी आदित्यनाथ ने साफ कह दिया था अगर उनको सीएम नहीं बनाया गया तो 117 विधायक उनके पास हैं, वो लेकर अपना अलग दल बना लेंगे। यानी कि धमकी दी थी योगी आदित्यनाथ ने साफ कि सीएम बनूंगा तो मैं ही बनूंगा, किसी और को सीएम नहीं बनने दूंगा। क्योंकि योगी आदित्यनाथ आरएसएस से नहीं आते, योगीनाथ योगी आदित्यनाथ का जो अपना वोट बैंक है वो मठ का अलग है, उनकी एक विचारधारा आरएसएस से अलग चलते हैं। यही वजह है कि modi और योगी में इतनी बनती भी नहीं है, सिर्फ मजबूरी है। मजबूरी क्या है, यूपी में सबसे ज्यादा हिंदू मुस्लिम का विवाद रहता है, वहां सबसे ज्यादा इशू अगर कुछ है तो वो हिंदू मुस्लिम को लेकर है। उस मुद्दे पे हिंदू तत्व के नाम पर कोई भी ऐसा नेता भाजपा के नाम पास नहीं है जो योगी आदित्यनाथ से बड़ा नेता हो या उनके सामने टिकता हो। हिंदू हिंदू मुस्लिम राजनीति करनी हो तो सबसे बड़ा अगर कोई नेता इस वक्त है हिंदू मुस्लिम राजनीति तो वो एक ही नाम बचता है, योगी आदित्यनाथ। पहली चीज तो ये हो गई जिस जिसके आगे भाजपा मजबूर है कि अगर योगी आदित्यनाथ के सामने किसी को खड़ा करेंगे तो किसको खड़ा करें। दूसरी मजबूरी ये है कि अगर योगी आदित्यनाथ को हटाते हैं तो योगी आदित्यनाथ अपना दल बना लेंगे। होगा क्या, जो हिंदू वोट जिसको भारतीय जनता पार्टी 2014 से कहती आ रही है हिंदू एक हो जाओ, एक हो जाओ, एक हो जाओ, वो जो एक हुए अभी तक पूरी तरह से कर भी नहीं पाई है, वो एक होने से पहले ही बिखर जाएंगे। आधे योगी के पास चले जाएंगे, आधे modi के खेमे में चले जाएंगे। ऐसे में नुकसान सीधा सीधा किसी को होगा तो वो Bjp को होगा, किसी और को नुकसान नहीं होने वाला, क्योंकि जो वोट शेयर है वो एक ही वोट है और दो जगह डाइवर्ट हो जाएगा। तो modi शाह की ये मजबूरी है कि जिसके आगे योगी योगी आदित्यनाथ के आगे उनको झुकना पड़ेगा। दूसरी, यूपी में इस वक्त बंगाल हारे हैं। बंगाल हारने के बाद अगर हम बात करें तो यूपी में सबसे खराब स्थिति उनकी है, क्योंकि यूपी में कोई काम नहीं हुआ सिवाय हिंदू मुस्लिम की राजनीति करने के, कुछ भी उनके पास कहने को नहीं है। इसीलिए पार्टी ने ये डिसाइड करा है कि हिंदू के नाम से ही वोट चुनाव लड़ा जाएगा, क्योंकि कोरोना और kisan andolan इतना बुरा इनकी नाक की हड्डी बना है या गले की हड्डी बना है कि वो इनसे ना तो निकली जा रही है ना बाहर निकाली जा रही है, क्योंकि ये फंस चुके हैं। कोरोना काल में सबसे बुरी स्थिति यूपी की थी और kisan andolan में सबसे ज्यादा परेशानी पंजाब के बाद अगर कहीं हुई है तो यूपी के किसानों से हुई है। तो ये स्थिति देखते हुए प्रधानमंत्री modi और शाह तो चाह रहे हैं कि रिप्लेस किया जाए योगी आदित्यनाथ को, थोड़ी सी हिंदू मुस्लिम Politics हटाकर कुछ काम पे बात की जाए, लेकिन फिर वहीं पेच फंस गया कि अगर योगी को हटाएंगे तो उनके पास सिवाय हारने के कुछ नहीं रह जाएगा और पार्टी पहले ही हार की स्थिति में पहुंच चुकी है। तो ये कंडीशन है जिसकी वजह से योगी आदित्यनाथ को झेलना पड़ रहा है प्रधानमंत्री modi और शाह को हालत। लेकिन सच्चाई ये है कि आपस में इनकी नहीं बन रही है ना। इस वक्त योगी आदित्यनाथ सिर्फ भाषण में आके कहते हैं कि modi जी modi जी करते हैं, लेकिन सच्चाई है बिहाइंड द कैमरा वो modi जी के की बिल्कुल नहीं सुनते, जो मनमानी करनी होती है वही करते हैं, जिस तरह की सोर्सेज से खबरें मिलती हैं। और अंदाज़ा भी यही लग रहा है जब से उनके ऊपर रिपोर्टिंग की गई है, रिव्यू लिया गया है, तो उससे अंदाज़ा यही लगाया गया था कि यूपी में सब कुछ ठीक नहीं है। दूसरी ओर केशव प्रसाद मौर्य जो एक बड़ा नाम हुआ करते, एक टाइम के सीएम थे, अब उन महज वो डिप्टी सीएम बन के रह चुके हैं और जो भी कार्यालय सीएम ऑफिस में नहीं करता उनको विधानसभा में उनका कार्यालय होता है। यहाँ तक कि उनकी हालत ये है कि वो डायरेक्टली किसी से के अपने जूनियर से काम भी नहीं करा सकते। उनके जूनियर जो वो सीधा योगी आदित्यनाथ के, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के पास जाके मिलते हैं, क्योंकि ये सीएम के ऑर्डर है कि जब मैं उनसे ऊपर बैठा हूँ तो आप डायरेक्ट आप मुझसे आके मिलो, किसी का तबादला करना है, किसी का कुछ भी करना है। यानी कि सिर्फ केशव प्रसाद मौर्य नाम के रह चुके हैं नेता, उनकी भी कुछ भी नहीं चल पा रही। लेकिन प्रॉब्लम यह है, अगर केशव प्रसाद मौर्य की नहीं सुनती Bjp तो ओबीसी वोट जो है वो सारा उनके हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि केशव प्रसाद मौर्य ओबीसी से आते हैं। तो भाजपा इस वक्त यूपी में पूरी तरह से फंसी पड़ी है, यूपी बचाना उनके लिए मुश्किल हो रहा है। जब से बंगाल हारा है तब से इस स्थिति में पहुंच चुकी है कि modi जी को ना सुनने की आदत नहीं थी, लेकिन मजबूरी में उनको ना सुननी पड़ रही है। खैर, आप क्या सोचते हैं, आपको क्या लगता है क्या होने वाला है यूपी में, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।